Why you are so late? Actually ये है OnePlus का Y one S, जो कि फ्लिपकार्ट ने इतना ही लेट किया है ना कि हम लोग भूल गए थे, हम लोगों ने ऑर्डर भी किया था इसको। इस वाले वीडियो में बात कर लेते हैं OnePlus Y one S T V के बारे में। सबसे पहले बात, टीवी के जब भी आप डिलीवरी लेते हो तो आपको एक चीज का ध्यान रखना है, डिलीवरी लेते वक्त बॉक्स को आप ओपन करवा सकते हो, बॉक्स को चेक कर सकते हो कि हाँ भाई टीवी के नाम पे टीवी है, ईंट नहीं भेजी है, क्योंकि आप इसको रिटर्न और रिप्लेस भी नहीं कर सकते भाई, दिक्कत है। थर्टी टू इंच वाला वेरिएंट लिया हम लोग ने, ट्वेंटी फर्स्ट फेब को ऑर्डर किया था और डिलीवर हुआ है। इंस्टॉलेशन होते होते दस मार्च हो गया भाई। चौदह हजार पांच सौ में खरीदा हम लोग ने। अनबॉक्स कर लेते हैं। नेल कटर कहाँ मिल नहीं रहा यार।
शार्क टैंक वाले पहुंच में है।
ओ, और अगर आपने हमारी शार्क टैंक वाली वीडियो नहीं देखी भाई, जाके देखो, बहुत बहुत मस्त बनाई है। इसके अंदर है नेल कटर अपना। बॉक्स पे काफी सारी स्पेसिफिकेशन मेंशन की गई है। गामा इंजन, डॉल्बी ऑडियो है, बेजललेस डिजाइन है, वन प्लस का कनेक्ट है, ये एप्लीकेशन बहुत अच्छा होता है, और ऑक्सीजन प्ले ओ एस है उसका, और डुअल बैंड वाईफाई भी है, क्रोमकास्ट को भी सपोर्ट मिल जाता है, और कॉर्ड वॉर्ड तो डेफिनेटली है ही। बड़े स्पेस का फायदा होता है दोस्तों। ये क्या है? होम थिएटर वाला आपको कन्वर्टर मिल जाता है, दो प्लास्टिक स्टैंड है, स्मार्ट रिमोट मिल जाएगा आपको, बेसिकली ब्लूटूथ रिमोट होता है, इसका पावर बताएंगे आपको। वन प्लस का रेड केबल क्लब का मेंबरशिप, स्टैंड के screws, power cord, user manual, अपन को सब पता है। ये रहा टीवी भाई आपका। ओ भाई फर्स्ट इंप्रेशन देखने में सही तो लग रहा है। तो ये है वन प्लस का टीवी, और ये हमारे माधव भाई आपको दिख रहे होंगे। माधव भाई क्या हाल है? हेलो कर दो भाई। गुड। सो यहाँ आपको थ्री स्टार्स की रेटिंग है, सिक्सटी किलोवाट पर एनम लेगा आपको। तो सबसे पहले इसका स्टैंड कनेक्ट कर लेते हैं। सो सेटिस्फाइंग, आनंद आ गया भाई। फर्स्ट इंप्रेशन में इसकी बिल्ड क्वालिटी प्लस डिजाइन बहुत तगड़ा है। इसको एक बार ऑन करते हैं। यहाँ पे स्विच है इसका। तो सबसे पहले आपको रिमोट कनेक्ट करना पड़ेगा, ओके और होम बटन दबा के, और फिफ्टी सेंटीमीटर का डिस्टेंस रखना, और सबको प्रेस एंड होल्ड करके रखना पड़ेगा, थोड़ी देर में पेयर हो जाएगा आराम से। जैसे कि मैंने बताया था ब्लूटूथ बटन है, उल्टा सीधा कैसे भी करके आप यूज कर सकते हो इसको, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जल्दी से Setup कर लेते हैं इसको। Setup में डिवाइस में जाएंगे आप और यहाँ से ये स्टार्ट कर देगा searching for new device, connecting, verify कर देते हैं, और बहुत ही स्मूथली कनेक्ट हुआ है ये। और जितने भी स्मार्ट डिवाइसेस होते हैं, जैसे कि आपको ये स्मार्ट टीवी है, इसके लिए आपको घर पे अपने वाईफाई कनेक्शन चाहिए होगा Setup करने के लिए। और ये वाला जो गूगल एप्लीकेशन है, इसको यूज करने के बाद आपका वाईफाई हर एक चीज ऑटोमेटिकली कनेक्ट कर लेता है। जैसे कि इसने हमारे वाईफाई को यूज कर लिया है, अब नेक्स्ट कर देते हैं। आपके एंड्रॉइड फोन में जो गूगल अकाउंट है उसी से सिंक कर लेगा फौरन। बहुत ही आसान है Setup करना। हमारे वाईफाई से कनेक्ट कर चुका है, चलो ये Setup हो चुका है। मोबाइल के थ्रू Setup करो, आराम से हो जाएगा। Accept terms and condition, Google services को एक्सेप्ट कर लिया। तो फाइनली अपनी टीवी Setup हो चुकी है भाई। और सबसे पहले आपको अपडेट मिल रहा है यहाँ पे, सो टीवी को अपडेट करते हैं, थोड़ा बहुत टेस्टिंग करते हैं, उसके बाद आपको मिलते हैं।
Day
तो welcome back guys, तीन दिन के बाद ये वीडियो शूट कर रहे हैं। पूरी प्रॉपर टेस्टिंग करने के बाद OnePlus Y one S T V के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। किसी भी एक टीवी को लेने के लिए आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला होता है डिस्प्ले की क्वालिटी, दूसरा स्पीकर, तीसरा Build Quality. और अगर ये तीनों चीज फुलफिल हो रही है तो डिजाइन के ऊपर भी आपको देख लेना चाहिए, क्योंकि टीवी कोई मोबाइल तो है नहीं भाई कि आपको डेली कैरी करना है, कि आपको फ्लेक्स करना है, दिखाना है, ऐसा तो कुछ ही नहीं है। तो भाई डिजाइन के ऊपर थोड़ा सा कम काम करते हैं। लेकिन OnePlus TV का सबसे ज्यादा इंप्रेसिव चीज लगा भाई इसका डिजाइन। मैं पर्सनली रियलमी का थर्टी टू इंच वाला H D ready T V use करता हूँ और ये वन ऑफ अ काइंड है। लेकिन इसका सबसे अच्छा चीज लगा भाई जो इसका बेजल है भाई बहुत ज्यादा पतला है मेरे हिसाब से, इवन नीचे के हिसाब से भी काफी ज्यादा पतला बेजल है, इसलिए जो टीवी का एक्चुअल लुक आता है वो काफी ज्यादा आपको कॉम्पैक्ट फील देता है और ये स्पेस भी बहुत ही कम लेता है। थर्टी टू इंच का टीवी है लेकिन थोड़ा आपको स्मॉल फील देगा। दूसरी बात करते हैं इसके Build Quality के बारे में। सबसे पहली बात, आपको यहाँ पे टीवी को माउंट करने के लिए स्पेस मिल रहा है। नया टीवी जब आप खरीदोगे तो डिलीवरी के नेक्स्ट डे इंजीनियर आएगा आपको और वो चार्ज करेगा आपको three hundred rupees for this mount. आराम से लग जाता है, हम लोगों ने उसको यूज नहीं किया। और अगर बात करते हैं पोर्ट्स के बारे में, दो U S B two point zero का मिल जाएगा आपको, बीच वाला फिर ये ए वी है, इसके अंदर आपको कन्वर्टर जो कि दिखाया था आपको Unboxing में, H D M I one, H D M I two, Ethernet cable और ये ऑप्टिकल पोर्ट है, साउंड बार्स में लगता है। और साउंड बार से बात आती है इसके Speakers की, तो इसके अंदर बीस वॉट का स्पीकर है और भाई क्वालिटी नेक्स्ट लेवल है। OnePlus TV के लिए कनेक्ट एप्लीकेशन आता है, इस पे आप ऐसे टैप करो और ये एप्लीकेशन काफी ज्यादा हेल्प करती है आपको टीवी यूज करने में। इसके बाद ये टीवी से कनेक्टेड है यहाँ पे, इवन इसका बैक वाला बटन भी काम करता है यहाँ पे बहुत अच्छे से। आप होम पे जा सकते हो, यहाँ से टीवी आप यहाँ से बंद भी कर सकते हो भाई, फट से बंद हो जाता है। आप यहीं से ऑन कर सकते हो, इवन कि आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखो एक टैप में स्क्रीनशॉट पूरे टीवी का, और भाई काफी इपिक आता है ये, मतलब मजेदार चीज है। अपना
To help you find more results from the apps on your T V, I'll need to share your requests with them.
अपना चैनल कैसा दिखता है इसके भी स्क्रीनशॉट लेते हैं एक बार। ओ भाई इपिक है भाई, ये तो काफी इपिक लग रहा है देखने में, मजा आ गया देख। ये छोटे मोटे फीचर्स जो है आपको OnePlus TV के साथ काफी एक्सक्लूसिव रहते हैं और स्मूथ एक्सपीरियंस है भाई, वो मेन होता है। हम सभी स्मार्ट टीवी यूज करते हैं और भाई वो रिमोट से ऐसे ढूंढते रहो, ए दबाओ, बी दबाओ, सी दबाओ, बहुत दिमाग खराब होता है। लेकिन एक छोटे से मोबाइल एप्लीकेशन की वजह से इतना काम आसान हो जाता है। और यहाँ से आप जैसे स्वाइप अप करते हो, जितने भी एप्लीकेशन है आपके टीवी के अंदर वो डायरेक्ट आप खोल सकते हो यहाँ से। जैसे ही खोल लेते हैं इसका ऑक्सीजन प्लस जो एप्लीकेशन है अंदर से, यहाँ से आप काफी सारा कंटेंट एक्सेस कर सकते हो। OnePlus का एक्सक्लूसिव है ये। और टाइप करने के लिए आपको यहाँ पर से क्लिक करोगे तो रिमोट खुल जाएगा। लेकिन ये सबसे अच्छी चीज है कि आप आराम से अपने मोबाइल की स्पीड से सर्च कर सकते हो। मैं सर्च करता हूँ इंडिया, बहुत ही ईजिली सर्च हुआ है यार ये। यूट्यूब वीडियोस, मूवीज और जो भी content related to that search है वो हमको मिल जाएगा। काफी ईजिली सर्च हो गया। और अगर बात करते हैं हम Speakers के बारे में, आप किया फुल वॉल्यूम हो जाते हैं।
ओहो अरविंद, भट्टी वाली।
ओहो एड वॉल्यूम फुल हो रहा है ये।
सोचो ना पास तू तो आती ढंग से सांस नहीं, चिड़चिड़ा सा रहता
ये बहुत ही बवाल स्पीकर है भाई, मतलब बेस्ट स्पीकर कह सकते हो, जो कि भाई इस प्राइस पॉइंट पे आ रहा है। मैं रियलमी का ट्राई कर रखा है, हमारी टीम ने Xiaomi का ट्राई कर रखा है, और भाई OnePlus की Speakers नेक्स्ट लेवल। एक बार सुनाते हैं।
नहीं, जब से मरने लगे हैं तुझ पे बचने की कोई।
भाई बहुत ही तगड़ा है। और कुछ नंबर्स की बात कर लेते हैं जो अभी तक हम लोगों ने रिकॉर्ड किया है। नई टीवी है भाई, और टीवीज में थोड़े दिन के बाद परफॉर्मेंस ड्रॉप होती है, बिल्कुल नॉर्मल सी बात है। लेकिन अभी के बारे में बताएं, एक्चुअल बूट टाइम इसका चालीस सेकंड्स का है और रिबूट टाइम है पचास सेकंड्स का। यूट्यूब ओपन होने में आपको छह सेकंड लगता है। लेकिन एक बात है कि इसके रिमोट में म्यूट का बटन मिसिंग मुझे लगता है। जैसे अभी नेटफ्लिक्स हम लोग देख रहे हैं, नेटफ्लिक्स को ऑन में पंद्रह सेकंड के अराउंड लगा था। अगर बात करते हैं एक मूवी चला देते हैं आपके लिए, बधाई दो चला देते हैं भाई, बधाई दो, More information.
दो दो।
क्वालिटी की बात करते हैं, डेफिनेटली भाई एक अच्छी क्वालिटी है। और अगर बात करते हैं साइड से व्यूइंग एंगल्स की, डेफिनेटली हमने ट्राई करा कि हल्का सा कलर शिफ्ट होता है उसमें, लेकिन बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। अगर एक फैमिली ऐसे कर्व में देख रही है तो सबको एक अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी और कोई भी इशू नहीं होगा। सामने से आप लोग देख रहे हैं क्वालिटी अच्छी है भाई, H D R content play कर रहा है और डेफिनेटली आपको क्वालिटी में उतनी ज्यादा इशू नहीं होगी। और अगर आप ऐसे पास आके देखोगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे पिक्सल्स दिखेंगे। अगर ऐसे जूम करके दिखाया जाए आपको आपको पिक्सल्स दिखेंगे इसके अंदर। टीवी के लिए नॉर्मल है और एच डी रेडी टीवी के लिए एक अच्छी क्वालिटी मैं मानूंगा। और डेफिनेटली साउंड और क्वालिटी और डिजाइन बहुत ही प्रॉपर देखने को मिली है। सोलह हज़ार का भाई ऑनलाइन था, मैंने चौदह हज़ार पाँच सौ का लिया है बैंक ऑफर लगा के। अभी इसकी प्राइसिंग अराउंड सोलह भी चल रही है अगर, तो डेफिनेटली मैं बोलूंगा कि सोलह में काफी ज्यादा वर्थ टीवी है, क्योंकि भाई यूजर एक्सपीरियंस काफी ज्यादा अच्छा है और स्मूथ है और यूज करने में आसान हो रहा है टीवी को। इस रिमोट के पावर के बारे में बात करते हैं सबसे पहले, तो उल्टा चल जाता है भाई, देखो वॉल्यूम वॉल्यूम वाला काम कर रहा है बटन। उस रूम में जाकर रिकॉर्ड दबा के आता हूँ।
नहीं नहीं। हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ चल रहा है।
तो डेफिनेटली इसका रिमोट काफ़ी अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये इसका जो माइक्रोफोन है कभी कभी उतना अच्छा काम नहीं कर रहा है, अभी भी काम नहीं कर रहा है। इसके मोड पे कभी काम करता है कभी काम नहीं करता है, उतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं, एक दो अपडेट के बाद ये फिक्स कर सकते हैं। लेकिन इस रिमोट के अंदर माइक है तो डेफिनेटली भाई वो काम करेगा। और टीवी के सेटिंग्स के अंदर फीचर्स दिखा देते हैं। सबसे बड़ी बात है इसके अंदर कि वाईफाई फाइव गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से जो कॉन्टेंट स्ट्रीमिंग होता है बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाता है। और मेरे हिसाब से इस प्राइस पॉइंट पे अभी तक कोई टीवी दे नहीं रहा। साउंड के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट साउंड मोड्स मिल जाते हैं। इसका हम लोगों ने स्टैंडर्ड ही यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा सही काम कर रहा है। और पिक्चर्स के अंदर यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर्स अगेन मिल जाएंगे। और इसके में हम लोग स्पोर्ट्स मोड यूज़ कर रहे हैं, इसमें थोड़ी ब्राइटनेस और कलर्स थोड़े ज़्यादा अच्छे लगे मुझे, लेकिन आप इसको कस्टम भी पूरा कर सकते हो अपने हिसाब से, मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ डेफिनेटली। लेकिन इसका ये वाला बहुत अच्छा मोड है, आई कंफर्ट मोड। अगर आप रात में देख रहे हो ब्राइटनेस हल्का सा कम करके आई कंफर्ट मोड पर देखो तो आपकी आईज पे स्ट्रेन नहीं होगा, तो अच्छी बात है ये काफी। और पर्सनलाइज को भी ऑप्शन है, इसके अंदर आपको स्क्रीन सेवर मिलता है। ये भाई थोड़ा वन प्लस वाला टोन है इसके अंदर दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट मोड्स हैं कि जब भी आपका टीवी ऑन रहेगा पाँच छह मिनट के लिए, उसके बाद स्क्रीन सेवर मोड पर टर्न ऑन हो जाता है। इसके अंदर recommendation, system style, favourites mode है। ये जो सिस्टम स्टाइल है ना ये बहुत ही अच्छा है। बेसिकली पांच मिनट आपका टीवी ऑफ रहेगा, उसके बाद ये वॉच बन जाता है। डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे वॉचेज हैं, जैसे कि मैंने इसको ऑन कर दिया, बहुत ही मिनिमल सा लुक है और हल्का सा वो ओलेड पैनल वाला फील दे रहा है यार, क्योंकि भाई इसका जो बेजल है और जो इसका डिस्प्ले इतना ज़्यादा पतला है ना, ऑल स्क्रीन डिस्प्ले का फील आता है, जिसका एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है। और डेफिनेटली ये वाली टीवी भी आपको थोड़े दिन चलने के बाद स्लो हो जाएगी, तो उसमें कोई डाउट ही नहीं है, होना ही स्लो है। लेकिन एक ऑप्शन आता है सिस्टम मैनेजर करके, इसमें आप जाके टीवी की परफॉर्मेंस को थोड़ी सी बूस्ट कर सकते हो।
जैसे कि थोड़ा क्लीन व्लीन कर देते हैं तो क्लीन कर देते हैं भाई थोड़ा, इससे हेल्प होता है, something is better than nothing वाला सीन है। और टीवी को जैसे उन्होंने अनबॉक्स किया था एक अपडेट भी मिला था। मुझे लगता है कि वन प्लस भाई अपडेट के मामले में काफी अच्छा है। वन प्लस एक काइंड ऑफ भरोसेमंद टाइप का ब्रांड है भाई, जिसके साथ आप जा सकते हो, क्योंकि टीवी हर साल हर महीने बदलते नहीं आप लोग, कम से कम दो से तीन साल आप यूज करोगे तो, तो उसके लिए एक भरोसेमंद साथी चाहिए आपको। डेफिनेटली आपको थोड़ा सोच के लेना पड़ेगा। ये ब्लूटूथ स्टीरियो मोड आपके मोबाइल से कनेक्ट होगा, जैसे कि मैं आपको आईफोन से कनेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो OnePlus tv देख लिखा हुआ आ रहा है, इस पर टाइप किया मैंने और ये अभी कनेक्ट हो जाएगा। पेयरिंग का ऑप्शन आ चुका है, ओके कर दिया मैंने, पेयर यहाँ से भी कर दूँ और ये कनेक्ट हो गया है। और अब एक गाना चलाते हैं अपने मोबाइल पे। यहाँ से मैं वॉल्यूम ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो कंट्रोल हो रहा है वॉल्यूम आराम से। मैं अपने मोबाइल पे गाना चला रहा हूँ और अगर कोई नॉर्मल यूट्यूब वीडियो चला रहा हूँ मैं तो एज ए स्पीकर काम करेगा, जैसे कि मैं चलाया इस पर।
Babar Azam.
Cameron Green takes up a lot.
Away.
Settings के अंदर आपको रिमोट एंड एक्सेसरी मिल जाएगी। ये बेसिकली ब्लूटूथ मोड है। एक्चुअल आप किसी भी एक्सेसरीज को जस्ट लाइक मोबाइल कनेक्ट कर सकते हो टीवी से अपने। जैसे कि यहाँ पे आप एक्सेसरी में जाओ और ऐड एक्सेसरी में क्लिक कर दो और अब यहाँ पे मेरे पास एक OnePlus Buds G two earbuds है। आप कोई भी ईयरफोन कनेक्ट कर सकते हो जिसमें ब्लूटूथ है। इसने बहुत ही क्विकली यहाँ पे आपको दिखा दिया OnePlus Buds G two, pair कर देते हैं इसको। तो आप यहाँ पे देख सकते हो OnePlus Buds G two connect हो चुका है और वैसे पिक्चर विक्चर भी आ रही थी, काफी सही लग रहा था। ये वन प्लस का इंटीग्रेशन है। अच्छा, और अब जो भी कॉन्टेंट मैं देखूंगा इस टीवी पे मुझको बस कान में सुनाई देगा, का स्पीकर काम नहीं करने वाला। तो बेसिकली जब भी आप रात वात में देख रहे हो अपने फैमिली हॉल में बैठ के, आवाज मुझे यहाँ पे आ रही है और मैं यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा सकता हूँ और घटा रहा हूँ मैं। जस्ट लाइक मोबाइल में आप जैसे एक्सेसरी कनेक्ट करते हो वैसे सेम ही काम करता है। रात में टीवी देख रहे हो, घर में सब सोए हुए हैं, तो आप ऐसा कनेक्ट करके आप आराम से टीवी देख सकते हो भाई, बिना किसी को डिस्टर्ब किए। बहुत ही ईजी और अच्छा काम करता है ये। तो अगर ओवरऑल कंक्लूड किया जाए तो फर्स्ट इंप्रेशन में बहुत ही अमेजिंग टीवी लगा है मुझे और डेफिनेटली मैं रिकमेंड करने वाला हूँ। जिसको लेना है वो आराम से आंख बंद करके ले सकता है भाई। इसके बिल्ड क्वालिटी से लेके साउंड क्वालिटी हर एक चीज काफी ऑन पॉइंट है। अगर प्राइसिंग आपको थोड़ी ज्यादा लग रही है तो आप बैंक ऑफर ट्राई कर सकते हो, आ जाएगा तो ले लेना। और ये था मेरा complete detail review OnePlus Y one S के ऊपर। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा विदाउट एनी कंफ्यूजन भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद। और भाई यहाँ तक वीडियो देख लो, सब्सक्राइब करके जाना। Thanks for watching, bye.